Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आज का हमारा जो वीडियो है वो क्लास इलेवेंथ physics और मीडियम हिंदी Hindi medium का हमारा जो क्लास चल रहा है। इंग्लिश मीडियम के तो हमने बहुत से आगे से वीडियो बना लिया है। Hindi medium का जो हमारा सीरीज चल रहा है उसमें हम अभी पढ़ रहे हैं सरल रेखा में गति। सरल रेखा में गति का आपने पहला पार्ट देखा है जिसमें मैंने सरल रेखा में गति का बेसिक फंडामेंटल और कुछ ग्राफ आपको पढ़ाया। आज का हमारा जो इसका सेकंड पार्ट है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे गति के समीकरण, जो कि गति के समीकरण बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने एक बार नाइन्थ क्लास में गति का समीकरण पढ़ा हुआ है, लेकिन लाइन नाइन्थ क्लास में हम लोग उसको बहुत बेसिक बेसिक उसके पढ़ाई करते हैं और इलेवेंथ क्लास में उसको हमको बहुत डिटेल में पढ़ना है। तो आज हम पढ़ेंगे गति के समीकरण, इक्वेशन ऑफ मोशन, गति के समीकरण, इक्वेशन ऑफ मोशन। देखिए गति के जो तीन समीकरण होते हैं, एक बार मैं आपको सबसे पहले गति के तीनों समीकरण को बता दूं कौन कौन से समीकरण हैं। पहला समीकरण है v equal u plus A T, दूसरा समीकरण है s equal u t plus one upon two A T square और तीसरा समीकरण है v square equal to u square plus two S. ये मान के चलिए कि ये जो तीन गति के समीकरण है ये मैकेनिक्स के जान है। मतलब आगे जो आप यांत्रिकी पढ़ेंगे और ग्यारहवीं क्लास में जो यांत्रिकी का पोर्शन है वो कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इम्पॉर्टेंट है। मैं हमेशा अपने हर वीडियो में इलेवेंथ क्लास में स्टूडेंट्स को याद दिलाता हूँ कि यदि आपका फ्यूचर में कॉम्पिटिटिव टारगेट है, NEET, I I T, J E E का आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो इलेवेंथ क्लास में आप अपने मैकेनिक्स के पोर्शन को, that means यांत्रिकी का जो पोर्शन है उसको बहुत स्ट्रांग करिए। और ये तीन गति के समीकरण से यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। रहने के लिए सिर्फ तीन बहुत आसान इक्वेशन हैं, लेकिन इसमें जो न्यूमेरिकल्स बनते हैं और इसमें न्यूमेरिकल्स की जो वैरायटी है, न्यूमेरिकल के जो इसमें टाइप्स हैं बहुत ज़्यादा है। बाद में जब मैं आपको न्यूमेरिकल्स का वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा तो आप देखेंगे कि हमारा लगभग सभी न्यूमेरिकल सिर्फ ये तीन गति के समीकरण पर चलेगा, इसलिए इसको आपको बहुत ध्यान से समझना है। अब ये गति के तीनों समीकरण को प्रूफ करने के लिए हमारे पास तीन तरीके हैं और तीनों तरीके हमको पढ़ना है। वो इसलिए पढ़ना है कि उन तरीके से आपको बाद में सपोर्ट मिलेगा कि किस तरह के क्वेश्चन को हम किस मेथड से बना सकते हैं। और आपके स्कूल एग्जाम में भी टीचर्स यदि क्वेश्चन पूछें तो मेथड के हिसाब से पूछ सकते हैं, गति के समीकरण को इस विधि से बनाइए।
तो सबसे पहले हम इसका जो सिंपल मेथड है, जो इसका एल्जेब्रिक मेथड है, उस विधि से सबसे पहले हम इसको प्रूफ करेंगे, जो कि बहुत आसान है। तो पहला पे एक एक करके प्रूफ करने जाते हैं। पहला मेथड फर्स्ट, मेथड फर्स्ट पहली विधि। तो पहली विधि में हम सबसे पहले प्रथम समीकरण, गति का प्रथम समीकरण जो मैंने अभी यहाँ पर लिखा था, जो कि क्या है अपने पास, v equal u plus A T, इसको प्रूफ करेंगे सबसे पहले गति के प्रथम समीकरण को। क्लियर। तो अब हम इसका करते हैं। यहाँ पर कौन कौन सा वेरिएबल क्या है, देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं इसके जो वेरिएबल्स हैं, इसके जो चर राशि यूज़ किए गए हैं वो क्या है। v क्या है, ये है अंतिम वेग, पिंड का अंतिम वेग मतलब फाइनल वेलोसिटी। U क्या है, प्रारंभिक वेग, ये प्रारंभिक वेग है, और a है यहाँ पर त्वरण और t है समय। तो ये जो चार चर राशि इसमें यूज किए गए हैं, इनका मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया। V अंतिम वेग है, u प्रारंभिक वेग है, a त्वरण है और t समय है। इसके बाद हम देखते हैं इसका प्रूफ, कि हम इसको प्रूफ किस तरह से करते हैं। इसका प्रूफ बहुत आसान है, एक लाइन का प्रूफ है, इसमें कुछ भी नहीं रखा हुआ है। देखिए इसका प्रूफ, तो सबसे पहले हम माना की लिखेंगे। माना की में आप क्या लिखोगे, माना कि किसी गतिशील पिंड का प्रारंभिक वेग u है, अंतिम वेग v है, त्वरण a है तथा समय t है। तो चूंकि हम जानते हैं कि त्वरण का जो फार्मूला होता है, चूंकि त्वरण a बराबर वेग परिवर्तन, वेग में परिवर्तन की दर को हम क्या कहते हैं, त्वरण। तो वेग परिवर्तन बटे समय, ये आप हमारे फर्स्ट वीडियो में पढ़ चुके हैं कि त्वरण क्या होता है। तो त्वरण मतलब वेग परिवर्तन की दर, तो ये हमने फार्मूला को लिख दिया। That implies, इसको सॉल्व करें तो a बराबर वेग में परिवर्तन का मतलब क्या होगा, अंतिम वेग ऋण प्रारंभिक वेग। तो अंतिम वेग v minus प्रारंभिक वेग u और समय क्या t, ये हो जाएगा। That implies यहाँ t को इधर पक्षांतर कर दें, a into t equal to हो जाएगा v minus you. अब हम u को इधर ट्रांसफर कर दें तो that implies u equal to हो जाएगा, इसको इधर ट्रांसफर कर दें तो v equal to निकालना है अपने को, सॉरी, तो v equal to you किधर ट्रांसफर कर दीजिए, तो v equal to इधर आके प्लस हो जाएगा u plus a into t, ये हो जाएगा गति का प्रथम समीकरण। तो प्रथम समीकरण तो बहुत दो लाइन का है, कुछ भी रखा हुआ है। एक्चुअल में इसका आगे का जो मेथड है ग्राफ का और अवकलन, वो थोड़ा स्टैंडर्ड है, बाकी ये तो बहुत आसान है, लेकिन एग्जाम में जिस विधि से बोलता है ऐसा अपन बनाते हैं। ठीक है, ये हो गया गति का प्रथम समीकरण। अब हम देखते हैं गति का द्वितीय समीकरण।
गति का द्वितीय समीकरण क्या है, देखिए अभी मैं आपको इंट्रोडक्शन के समय में बताया, गति का द्वितीय समीकरण होता है s equal to U T plus half A T square. तो गति का द्वितीय समीकरण जो कि है s equal U T plus one upon two A T square, ये गति का द्वितीय समीकरण है। और अब हमको इस समीकरण को प्रूफ करना है, s equal to U T plus half A T square. यहाँ पर हम लिख सकते हैं गति के समीकरण में कौन कौन सा वेरिएबल क्या है। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए सबसे पहले s, s क्या है, विस्थापन है, s विस्थापन कहलाता है। U क्या है, अभी मैंने बताया u यहाँ भी यूज हुआ है, वो है प्रारंभिक वेग, प्रारंभिक वेग है। और फिर यूज हुआ है t जो कि क्या है, समय है। इसके बाद a, a क्या है, त्वरण है। तो ऐसे आपको सबसे पहले चर राशि का इंट्रोडक्शन देना है कि इस समीकरण में कौन सी चर राशि क्या है। इसके बाद इसका प्रूफ, अब हम देखते हैं इसका प्रूफ कि किस प्रकार से इसको हम प्रूफ करेंगे। तो प्रूफ में आप देखिए यहाँ पर जो वेग यूज किया गया है ये क्या है, प्रारंभिक वेग है और विस्थापन भी है। तो सबसे पहले हमको यहाँ पर जब तक पिंड में प्रारंभिक और अंतिम वेग दोनों नहीं होगा तब तक पिंड में विस्थापन नहीं हो सकता, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ निकालते हैं पिंड का औसत वेग। यहाँ पर हम वही सबसे पहले जो बताया माना की लिख लेंगे। माना की में क्या लिखते हैं, सभी वेरिएबल्स को लिखते हैं कौन कौन सा चीज क्या है। इसके बाद हम यहाँ पर निकालेंगे औसत वेग। औसत वेग we average बराबर हो जाएगा प्रारंभिक वेग धन अंतिम वेग बटे दो। क्लियर? That implies, इसके बाद हम सीधा निकालते हैं, इसलिए विस्थापन, पिंड का जो विस्थापन है s, वो किसके बराबर हो जाएगा, पिंड का औसत वेग, औसत वेग गुणित समय। हम जानते हैं कि वेग बराबर होता है क्या, विस्थापन बटे समय, या विस्थापन बराबर हम क्या लिख सकते हैं, औसत वेग गुणित समय। अब यहाँ पर हम मान को रख दें तो that implies विस्थापन को हमने s लिया है और औसत वेग ये हम निकाल के रखे हैं भी एवरेज, वो हो जाएगा u plus v upon two और समय का गुणा हो जाएगा किसका, t का। क्लियर? तो ये हो जाएगा। That implies, इसको आगे सॉल्व करें तो s equal, अब हमको यहाँ पर क्या करना है, ये जो v का मान है, यहाँ पर ये जो हमारा v है जो कि अंतिम वेग है, इसके मान को अभी हमने जो गति का प्रथम समीकरण पढ़ा है वहां से ला के रखना है। क्यों? क्योंकि गति के द्वितीय समीकरण में अंतिम वेग नहीं होता। देखिए इसमें अंतिम वेग नहीं, केवल प्रारंभिक वेग है। तो यहाँ से हमको विस्थापन करना पड़ेगा और हमको मालूम है अभी हमने पढ़ा है v equal to u plus a t। तो इस अंतिम वेग का जो मान है यहाँ पर ला के रख देते हैं, तो क्या हो जाएगा u plus A T और अपॉन टू ब्रैकेट के बाहर में t। तो हम गति के प्रथम समीकरण से यहाँ v के मान को यहाँ पर प्रतिस्थापित कर दिए। आगे इसको हम सॉल्व करें तो that implies s equal to u u दोनों ऐड होके क्या हो जाएगा टू you और plus a t upon two into t, that implies s equal, अब हम क्या करते हैं ये t का अंदर मल्टीप्लाई करते हैं और दो को दो दोनों में बारी बारी से भाग भी देते हैं। तो दो का जब इसके साथ भाग होगा तो दो दो कट जाएगा और t का इसके साथ में गुणा होकर हो जाएगा यू टी और प्लस इसका इसके साथ में गुणा होगा तो यहाँ तो एक बटे दो होगा, एक बटे दो ए और t का t के साथ में गुणा टी स्क्वायर, ये हो जाएगा गति का द्वितीय समीकरण का प्रूफ। बहुत आसान है, ये पहला मेथड बहुत ही आसान है। यदि आपको एग्जाम में कभी कोई मेथड ना बोले तो आपको हमेशा ये जो मैं फर्स्ट मेथड बता रहा हूँ उसी से आपको इसको सॉल्व करना चाहिए। क्लियर? तो ये हो गया गति का द्वितीय समीकरण। अब हम प्रूफ करते हैं गति का तृतीय समीकरण, थर्ड इक्वेशन इसका। और थर्ड इक्वेशन एक्चुअल में फर्स्ट और सेकंड दोनों इक्वेशन को कंबाइन करने से मिलता है, इसलिए उसको मैं एक स्पेशल टेक्निक से आपको प्रूफ कर रहा हूँ। बुक में तो बहुत लेंदी डेरिवेशन दिया रहता है, आप कोई बुक कंसल्ट करते हैं, बुक पढ़ते हैं, जो भी बुक आपके पास होगा तो एक बार बुक से भी आप मेथड देख लेंगे, लेकिन यहाँ पर मैं एक बहुत आसान मेथड आपको बता रहा हूँ। देखिए, गति का तृतीय समीकरण, तृतीय समीकरण third equation of motion. Clear? Third equation of motion क्या होता है अपने पास, v square equal to u square plus two a s। ये गति का तीसरा समीकरण है, ये हमने हाईलाइट कर दिया, ये गति का थर्ड इक्वेशन है। अब इस गति के थर्ड इक्वेशन को हमको प्रूफ करना है, तो यहाँ पर वेरिएबल्स क्या क्या है देखिए, यहाँ पर जो वेरिएबल्स है, जो चर राशि है, ये v जो आप जान चुके हैं, v क्या है, अंतिम वेग है, v अंतिम वेग, u क्या है, प्रारंभिक वेग है, और a है त्वरण और s है विस्थापन। आपको किसी भी समीकरण में सबसे पहले उसके चर राशि को बताना है कि कौन कौन सा चर राशि किस लिए यूज किया गया है। क्लियर? अब हम देखते हैं इसका प्रूफ।
तो सबसे पहले आप सभी चर राशि को मान लेंगे, माना की करके लिख लेंगे। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, गति के प्रथम समीकरण, देखिए इसका डेरिवेशन मैं बिल्कुल अलग ढंग से बता रहा हूँ, बहुत आसान तरीके से। सबसे पहले आप गति के प्रथम समीकरण को लिखिए, चूंकि अपने को पता है v equal to u plus a into t, ये हम जानते हैं। अब इसको क्या करिए, दोनों पक्षों का पूर्ण वर्ग करते हैं। दोनों पक्षों का पूर्ण वर्ग करेंगे तो हो जाएगा we square equal to, ये अपने को राइट साइड में मिल जाएगा क्या, u plus a into t का होल स्क्वायर। दोनों पक्षों को वर्ग किया। अब इसको हम विस्तार कर देते हैं तो we square equal to ये हो जाएगा u square plus two a t, two a b से टू यू ए टी ना, sorry two u into a t और plus a square into t square. That implies v square equal to u square plus, अब यहाँ से क्या करते हैं, टू you को हम क्या करते हैं, टू ए को कॉमन करते हैं, दोनों में से टू ए कॉमन करते हैं, ध्यान देंगे ना। तो टू ए को यहाँ से मैं कॉमन करूंगा तो क्या बन जाएगा यू और टी, तो ये हो जाएगा यू टी प्लस, चूंकि यहाँ पर दो मैं कॉमन किया हूँ तो दो के यहाँ पर भाग हो जाएगा क्योंकि अंदर नहीं है, तो हो जाएगा वन अपॉइंट टू, और यहाँ से हमने कॉमन किया है किसको, ए को, तो ए स्क्वायर है, एक ए यहाँ से बच जाएगा और इंटू टी स्क्वायर। अब आप इस समीकरण को ध्यान से देखिए कि यहाँ पर ये जो पोर्शन है, ये जो पोर्शन है वो क्या है, एस है। अभी हमने गति के द्वितीय समीकरण में पढ़ा है कि s equal u t plus one upon two a t square, ये एस के इक्वल है तो हम उसको एस लिख सकते हैं। आप यहाँ पर एस नहीं लिखना ना, मैं आपको समझाने के लिए इसको लिखा हूँ। That implies v square equal to u square plus two a s. ये गति का तृतीय समीकरण प्रूफ हो गया। आप कोई सा भी बुक कंसल्ट करते होंगे तो आप ध्यान देना, अपने बुक में आप पढ़ोगे तो इस मेथड को बहुत से राइटर ने बहुत लेंदी किया हुआ है। मैंने बहुत से बुक्स पढ़ा है, बहुत लेंदी किया हुआ है। उन लोगों ने क्या किया है मैं उसको आपको ओरल समझा देता हूँ। सेकंड इक्वेशन आप मोशन को लिया, मतलब यहाँ पर मैं थोड़ा रफली आपको बता दूँ, उन्होंने s equal to u t plus one upon two a t square लिया, और इसके बाद यहाँ पर ये जो t का मान है, ये t का मान और इस t के मान को समीकरण प्रथम से, ये प्रथम समीकरण है, यहाँ से निकाला, तो यहाँ से इसका मान क्या आएगा, a equal to v minus u upon a, t equal to v minus u upon a। अब इस मान को हम यहाँ पर भरते हैं, उसका इसको सॉल्व करते हैं, तो नियर अबाउट टेन स्टेप लगभग दस स्टेप में जाके वो एडजस्टमेंट होता है। लेकिन मैंने जो मेथड यहाँ पर बताया है वो बहुत सिस्टमेटिक है। मैं यहाँ पर क्रिएट कर दिया U T plus half A T square और उसको गति के द्वितीय समीकरण से लिख दिया एस। चाहें तो आप कारण यहाँ पर बता सकते हैं बगल में कि एस इक्वल टू होता है U T plus one upon two A T square, ये आप बगल में बता सकते हैं। क्लियर। तो ये हमारा हो गया गति का तृतीय समीकरण और इस तरह से हम गति के तीनों समीकरण को बहुत आसानी से प्रूफ कर सकते हैं। ये एक जनरल मेथड है, ये सामान्य विधि है। इसके बाद जो हम मेथड पढ़ेंगे वो कहलाता है क्या, इसका ग्राफी विधि। ठीक है, ग्राफिकल मेथड, जो कि इम्पॉर्टेंट है। हम ग्राफ पढ़ रहे हैं इलेवेंथ क्लास में, और टीचर्स यदि आपको क्वेश्चन में पूछ दें कि गति के समीकरण को सिद्ध कीजिए ग्राफी विधि से, तो आपको ग्राफी विधि ही बताना पड़ेगा। फिर आप ये वाला विधि बता देंगे जो मैं भी बताया हूँ तो मार्क्स नहीं मिलेगा। और रहा सवाल कॉम्पिटिटिव एग्जाम का, तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ग्राफी विधि इसलिए समझना जरूरी है कि कई बार जो न्यूमेरिकल्स होता है वो ग्राफ के फॉर्म में दे देता है। देखिए एक चीज़ आप हमेशा ध्यान रखना, अभी बहुत से स्टूडेंट्स मेरे चैनल में जो आप देख भी रहे होंगे वो हमेशा मेरे कमेंट्स बॉक्स में आई I T, J E E या फिर नीट के एग्ज़ाम के प्रिपरेशन के बारे में ज़रूर मुझसे पूछते हैं। तो लगभग सबका कॉमन क्वेश्चन होता है कि हाँ सर हम तैयारी कैसे करें, क्या करें। हो सके तो फ्यूचर में मैं इस पर एक स्पेशल वीडियो आपके लिए बनाऊंगा, एक मोटिवेशनल वीडियो बनाऊंगा कि हम कैसे प्रिपरेशन स्टार्ट करें। लेकिन फिर भी मैं अपने वीडियो के बीच बीच में आपको बता रहा हूँ कि physics में कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को प्रिपेयर करने का सबसे बड़ा जो बेसिक फंडा है वो ये है कि आपको चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए। हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम मालूम क्या है कि हम चैप्टर ढंग से नहीं समझे रहते, और बिना चैप्टर का कॉन्सेप्ट क्लियर किए, बिना चैप्टर को ढंग से समझे हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, न्यूमेरिकल्स में या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में या कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पैटर्न का बुक खरीद के उसके क्वेश्चन सॉल्व करने लगते हैं और हम हम छोटी छोटी बात पर अटक जाते हैं। इसका सबसे बड़ा कारण है कि आपने बेस तैयार किया ही नहीं। इसलिए मेरा जो फाउंडेशन क्लास है, ये जो क्लास होता है हमारा जिसमें हम चैप्टर को पढ़ाते हैं, हमारा जो फाउंडेशन क्लास है उसको आप सबसे पहले अच्छे से समझिए। क्लियर? तो आपको सब आगे समझ में आ जाएगा। जैसे आपके क्वेश्चन दिमाग में एक सामान्य सा क्वेश्चन आ सकता है कि सर आपने एक मेथड तो पढ़ा दिया, तीनों गति के समीकरण को तो हम अच्छे से प्रूफ कर लिए, एग्जाम में आएगा तो हम लिख लेंगे, बात सही है।
लेकिन सपोज किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कोई न्यूमेरिकल डायरेक्ट ना आके ग्राफ के फॉर्म में आ गया, सपोज न्यूमेरिकल में ग्राफ दिया है और बोले कि इस ग्राफ के आधार पर गणना कीजिए, तो आप नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि आपने ग्राफी विधि से समीकरण को तो डिराइव किया ही नहीं। इसलिए आपको बचना नहीं है। देखो, सक्सेस का कोई शॉर्टकट नहीं होता, बड़ा सक्सेस हमेशा लॉन्ग रूट से होके जाना पड़ता है, कोई शॉर्टकट नहीं है। इसलिए आप हमेशा कोशिश करिए कि बेसिकली स्टार्टिंग में चीज़ों को आप डेप्थ में जाके पढ़िए, उसमें कुछ हड़बड़ी जैसा बात नहीं। एक बार आपका यदि बेस स्ट्रांग हो गया तो फिर आप बाद में शॉर्टकट कर सकते हैं, स्टार्टिंग से आप शॉर्टकट नहीं कर सकते। क्लियर? तो इसलिए मैं ये सब मेथड को पढ़ा रहा हूँ। तो सेकंड मेथड जो है हमारा, मेथड नंबर टू मैं कहूँ इसको, तो मेथड नंबर टू, और इस मेथड का नाम है ग्राफिकल मेथड, जिसको मैं हिंदी में लिख देता हूँ ग्राफी विधि, ग्राफीय विधि, ठीक है, ग्राफिकल मेथड। ये है ग्राफिकल मेथड, और उसमें हम सबसे पहले डिराइव करते हैं प्रथम समीकरण को, जो हमने अभी पढ़ा है, प्रथम समीकरण को ग्राफी विधि से। तो ग्राफी विधि का एक खास बात है, आप ध्यान देना कि ग्राफ कॉमन है, मेथड थ्री है लेकिन ग्राफ एक है। या मैं एक काम करूं, यहाँ पर मैं हेडिंग में मेथड ना लिख के सबसे पहले मैं आपको ग्राफ को समझा देता हूं, और उसके बाद फिर हम उसी विधि से, उसी ग्राफ की सहायता से तीनों समीकरण को प्रूफ करेंगे। तो सबसे पहले आपका पूरा कंसंट्रेशन मेरे ग्राफ पर होना चाहिए, थोड़ा ध्यान देंगे मैं ग्राफ में क्या क्या कैसे बना रहा हूँ। ये दो अक्ष हैं हमारे, क्लियर। ये हमारा एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है। सपोज हमने एक्स एक्सिस में समय को लिया है, जिसको हम टी से प्रदर्शित करते हैं, और आपको मालूम है कि हम वाई एक्सिस में किसको लेते हैं, वेग को लेते हैं। तो वाई एक्सिस में वेग को लिया हुआ है, ये मूल बिंदु है। अब यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर ये जो पॉइंट है, सपोज इस पॉइंट को मैं ए कहा, और यहाँ पर जो पिंड का वेग है वो प्रारंभिक वेग है, मान लो यू है, क्योंकि हमने वाई एक्सिस में वेग को प्रदर्शित किया है, तो ए जो बिंदु है वहाँ पर पिंड का प्रारंभिक वेग यू है। और इसके बाद ये हम ग्राफ बनाएं और इस बिंदु का नाम B है। सपोज यहाँ पर जो पिंड का वेग है वो अंतिम वेग है जो कि क्या है, v है। ये ग्राफ में दूरियों का आप समझते जाइए ना ध्यान से। तो A बिंदु इसका प्रारंभिक वेग है और B बिंदु क्या है, इसका अंतिम वेग है। यहाँ से हमने इस पर लंब डाल दिया ये, और यहाँ से इस पर एक लंब ये डाल दिया C, इस बिंदु का नाम दे दिया सपोज D। Clear. अब यहाँ पर आप देखिए ये जो कोण है ये थीटा, इस तरह का ग्राफ मेरे फर्स्ट वीडियो में मैं आपको पढ़ा, ये वीटी ग्राफ है। ये जो ग्राफी विधि है इसमें हम इस ग्राफ के नाम को बोलते हैं वीटी ग्राफ। वीटी ग्राफ क्योंकि यह वेग और समय के बीच में खींचा गया ग्राफ है, इसको वीटी ग्राफ कहते हैं। अब यहाँ पर आपको ग्राफ के बाद पूरे ग्राफ में एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि कौन कौन वेरिएबल क्या है। तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, इस एक्सप्लेनेशन को आप ध्यान से समझेंगे। यहाँ मतलब कहाँ, ग्राफ में ओ ए, ओ ए क्या है, यू है, ओ ए, और बी डी, बी डी क्या है, वी है, यहां से यहां तक अंतिम वेग है। अब यदि हम बी सी निकालना चाहें तो बी सी बराबर क्या हो जाएगा, बी डी माइनस ए ओ, जिसको हम सीधा लिख सकते हैं we minus you, मतलब ये जो डिस्टेंस है ये हो जाएगा we minus you, कहाँ से, यहाँ से यहाँ तक, ये we minus you है। ग्राफ में बताते जा रहा हूँ मैं, ग्राफ को ही ढंग समझना है, बाकी डेरिवेशन में कुछ नहीं है आपका। क्लियर। इसके बाद ये ओ डी है वो ए सी के बराबर है, ओ डी बराबर ए सी है जो कि समय टी के बराबर है। क्लियर। तो इस तरह से हमने यहाँ पर टोटल डिस्टेंस को लिख दिया कौन क्या है। तो सबसे पहले आप ग्राफ बनाएंगे, ग्राफ बनाने के बाद ये दूरियों को लिखेंगे और दूरियों को लिखने के बाद हम एक एक करके सभी समीकरण को प्रूफ करेंगे। तो सबसे पहले प्रथम समीकरण। अब जब हमको प्रथम समीकरण का प्रूफ करना होगा, एग्जाम में जो समीकरण हमको प्रूफ करने के लिए बोलेगा उसी करेंगे। तो ग्राफ को सबसे पहले बना लेंगे, ये दूरियों को लिख लेंगे और प्रथम समीकरण को हम प्रूफ करेंगे। देखिए तो हमने पीछे वीटी ग्राफ में पढ़ा है कि त्वरण त्वरण जो ए होता है वह टेन थीटा के बराबर होता है। इस ग्राफ को आगे पढ़ेंगे, अभी आप इसको याद करें ना, जैसे v बराबर टेन थीटा मैंने बताया था, वैसे a बराबर क्या होता है, टेन थीटा।
तो ए बराबर टेन थीटा होता है, ये हम जानते हैं। That implies A equal to, इसको हम बोलते हैं ग्राफ का ढाल या प्रवणता भी कहते हैं। यदि आप टेन थीटा ना भी लिखें तो डायरेक्ट लिख सकते हैं यहाँ से लंब बटे आधार, माने बी सी बटे ए सी, ये हो गया बी सी बटे A C. That implies A equal to, अब अपने ग्राफ में आप देखिए ये जो बी सी है वो किसके बराबर है, v minus you के बराबर है। ये हो जाएगा v minus you और अपान ए सी, ये जो ए सी है वो किसके बराबर है, ये समय t के बराबर है। तो इसको हम क्या लिख देंगे, t। That implies, इसको इधर पक्षांतर कर दीजिए, ए टी इक्वल टू हो गया v minus u, that implies इसको इधर ट्रांसफर कर दें तो v equal to u plus a into t। ये देखिए ये प्रथम समीकरण क्या हो गया, प्रूफ हो गया। क्लियर। तो ये है प्रथम समीकरण जो एक ग्राफ पर बेस्ड है। अब हमने ग्राफ के हेल्प से इसको बनाया, इसलिए इसको बोला जाता है क्या, ग्राफी विधि। यहीं पर मैं सेकंड इक्वेशन को भी मैं प्रूफ कर दूं, ये मिटा दिया, ढाल लिखा उसको मैं। अब देखिए दूसरा द्वितीय समीकरण, सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन को हम प्रूफ करते हैं, जो कि आपको पता है इक्वेशन ऑफ मोशन क्या है। अब पीछे के ग्राफ में ये पूरा जो मैं आज पढ़ा रहा हूँ वो फर्स्ट वीडियो से रिलेटेड है। एक बात आप और स्पेशली केयर करेंगे कि यदि आपको मेरा सब्जेक्ट बहुत अच्छे से समझना है तो आप मेरे वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखिए। देखिए आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो मैंने प्रॉपर अरेंज किया हुआ है, पार्ट वन पार्ट टू, जैसे सरल रेखा में गति पढ़ रहे हैं तो part one part two part three जितना भी पार्ट आएगा, तो आप बीच से वीडियो मत देखिए, आप पहले पार्ट वन को अच्छे से क्लियर कीजिए। जैसे क्लास में टीचर्स पढ़ाते हैं, एग्जैक्टली मेरा वीडियो इतना सिस्टमेटिक है कि आप यदि उसको प्रॉपर यूज़ करेंगे तो बिल्कुल हम ऑफलाइन क्लास में, हमारे कोचिंग क्लास में, इवन हम भी जब अपने ऑफलाइन कोचिंग क्लास में पढ़ाते हैं तो बिल्कुल इसी ऑर्डर पर पढ़ाते हैं। तो प्रॉपर ऑर्डर यदि आप फॉलो करेंगे तो आपको कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। तो ये सब मैं पहले बता चुका हूँ। अब यहाँ पर देखिए, हमको मालूम है पीछे ग्राफ में हमने पढ़ा है कि किसी भी पिंड का जो विस्थापन होता है, किसी भी पिंड का जो विस्थापन होता है वो ग्राफ का जो क्षेत्रफल है, ग्राफ में घिरा क्षेत्रफल के बराबर होता है। मतलब ग्राफ में जो घिरा हुआ क्षेत्रफल है, चाहे वो किसी प्रकार का क्षेत्रफल हो, वो चाहे त्रिभुज हो, चतुर्भुज हो, जो भी हो, तो ग्राफ में घिरा हुआ क्षेत्रफल विस्थापन के बराबर होता है। That implies, इसको हम लिख सकते हैं विस्थापन को एक्स लिख सकते हैं। और ग्राफ में कौन सा क्षेत्रफल घिरा हुआ है, देखिए ग्राफ में क्षेत्रफल है ये ये हमारा ए सी लाइन है, और ग्राफ में ये ये वाला क्षेत्रफल जो कि एक त्रिभुज है, और ये वाला क्षेत्रफल जो कि एक आयत है। तो ये दो क्षेत्रफल आप देख रहे हैं, मैंने एक को शेडेड किया ब्लू लाइन से और एक को शेडेड किया रेड लाइन से। तो ये टोटल हमारा ग्राफ का क्षेत्रफल है। अब यहाँ पर भी मैं आपको डिस्कस करूँ, एक बात हमेशा ध्यान में रखना, मेरा डेरिवेशन का जो स्टैंडर्ड है, जैसे कई बार स्टूडेंट्स मेरे को आ, मैसेज बॉक्स में लिखते हैं कि सर आप कौन से बुक से पढ़ा रहे हैं। <laughs> कई लोगों ने पूछा मेरे से, तो मैं एक बात आपको बता दूं, मैं किसी एक बुक से नहीं पढ़ा रहा हूँ आपको, मेरे पास पूरी एक लाइब्रेरी है और मैंने बहुत सारा बुक्स पढ़ा हुआ है, बहुत लॉन्ग एक्सपीरियंस है मेरे को। तो मेरे को जहाँ से जो मेथड सूटेबल और ईजी लगा है वो मैंने अडाप्ट किया है, कुछ अपने से भी मेहनत करके वर्क किया है। तो यदि आप मेरा वीडियो ध्यान से देख रहे हैं तो बुक को बहुत ज़्यादा आपको पहले आप मेरे वीडियो को अच्छे से देखिए, फिर बुक आपको समझ में आएगा, बहुत उस पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे यहीं पर मैं आपको बता दूं, ठीक है, मैं एकदम क्लियर आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। बहुत से राइटर यहाँ पर क्या किए हैं, इस ग्राफ में घिरा हुआ क्षेत्रफल निकालने के लिए उन लोग क्या किया है, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल निकाला और धन चतुर्भुज ए सी डी ओ का क्षेत्रफल निकाला। अपने अपना तरीका है सॉल्व करने का, सही सब है। तो निश्चित रूप से हम इस त्रिभुज के क्षेत्रफल में इस चतुर्भुज के क्षेत्रफल को जोड़ेंगे तो टोटल क्षेत्रफल निकल जाएगा, लेकिन वो काम लंबा हो जाएगा, फिर त्रिभुज का क्षेत्रफल, फिर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, फिर उसका एडजस्टमेंट। और मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पर दिमाग लगाया है कि इस पूरे आकृति को हम क्या कह सकते हैं, ट्रेपेजियम, इंग्लिश ट्रेपेजियम कहते हैं, हिंदी में समलंब चतुर्भुज कह सकते हैं। आपने नौवीं दसवीं क्लास में पढ़ा होगा। तो यह एक समलंब चतुर्भुज है और समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल का हमको सूत्र पता है, तो हम काम को आधा कर सकते हैं। इस प्रकार से physics में जो मैथमेटिकल कैलकुलेशन है वो आप अपना थोड़ा सा एफर्ट लगा के उसको बहुत आसान कर सकते हैं। इसलिए उसको आप शुरुआत से ही मेरे साथ अच्छे से ध्यान देंगे। तो मैं दोनों का क्षेत्रफल अलग अलग ना निकाल के कंबाइंड निकाल रहा हूँ। एक बार लिख भी देता हूँ मैं यहाँ पर, जो कि क्या है, समलंब चतुर्भुज। समलंब चतुर्भुज का नाम क्या है यहाँ पर, समलंब चतुर्भुज का जो नाम है वो है O A B D O, O A B D भी कह सकते हैं, का क्षेत्रफल ये हो जाएगा। अब हमको पता है कि समलंब चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है वह कितना होता है, तो होता है एक बटे दो दोनों समानांतर भुजाओं के बीच की दिया। क्लियर? That implies, आगे इसको हम सॉल्व करें तो S equal to one upon two. अब यहाँ पर आप देखो ओ ए, ये जो ओ ए है ग्राफ से देखो ओ ए किसके बराबर है, यू के, तो हम उसको संकेतों में पुट कर देते हैं U plus B D, B D क्या है अपने पास, V है, तो हो गया V, और इनटू ए सी क्या है अपने पास, ए सी किसके बराबर है, T के बराबर है। क्लियर? या आप यहाँ पर That implies S equal O A plus B D. ये जो बी डी है, यहां से आप v के मान को, यहां से v के मान को गति के प्रथम समीकरण से आप प्रूफ पुट कर सकते हैं, v equal to u plus A T. Clear? या डायरेक्ट ग्राफ में लाना चाहें अपन तो किस तरह से लिख सकते हैं, देखिए one upon two u plus, अब यहाँ से हम गति के प्रथम समीकरण जो हमने प्रूफ किया है वहां से v का मान पुट कर देते हैं, तो वो हो जाएगा u plus A T और इंटू टी। आगे का काम आपको पता है, आप कर चुके हैं। S equal to one upon two u और u add होके क्या हो जाएगा two u, two u plus a into t into t, that implies S equal to, अब हम क्या करते हैं, ये अंदर वन अपॉइंट टू को मल्टीप्लाई करते हैं और टी को भी, तो एक बटे दो में दो कट जाएगा, ये गुणा हो जाएगा, ये हो जाएगा one upon two A T square. ये हो गया गति का द्वितीय समीकरण ग्राफ की सहायता से। तो इस प्रकार से हम सीधा समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल लगा के दो लाइन में लिख सकते हैं। और दूसरा तरीका मैंने बताया आया तो त्रिभुज का कोई जरूरत नहीं ऐसा करने का। ये हो गया गति का द्वितीय समीकरण। क्लियर? अब हम प्रूफ करते हैं गति का तृतीय समीकरण ग्राफ की सहायता से। तो ये मैं मिटा देता हूं यहां तक, और तृतीय इक्वेशन देखिए ग्राफ एक ही है ना, ऐसा नहीं कि ग्राफ हम तीनों के अलग अलग बनाएंगे, ग्राफ कॉमन है और उसी ग्राफ के सहायता से हम किसी को भी प्रूफ कर सकते हैं। तो गति का तृतीय समीकरण जो कि दोनों का कंबाइंड फॉर्म है, आपको पहले ही बता चुका मैं कि यह दोनों का कंबाइंड फॉर्म होता है। थर्ड तृतीय समीकरण, गति का तृतीय समीकरण, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। तो देखिए यहां पर फिर हम निकालेंगे विस्थापन। इसमें जो आधा गणना है वह द्वितीय की तरह है, तो विस्थापन बराबर निकालेंगे वही समलंब चतुर्भुज, अभी लिखा था जो मैं, समलंब चतुर्भुज, क्या यहाँ पर देखिए O A O A B D का क्षेत्रफल, ये that implies S equal one upon two, दोनों समांतर भुजाओं का योग, वही काम है आधा O A plus B D into A C. अब यहाँ पर आप ध्यान देना कि ये जो ए सी का मान है इसको हम क्या करते हैं, ला के पुट कर दें। ए सी का मान, ए सी का मान यहाँ से हमको हटाना है, तो कैसे, अभी हमने पढ़ा है टेन थीटा, यहाँ पर आप लिख लेंगे चूंकि टेन थीटा बराबर बी सी बटे ए सी, बी सी बटे ए सी, that implies, ये हमको मालूम है टेन थीटा का वैल्यू इतना होता है, और टेन थीटा क्या होता है, त्वरण के बराबर होता है, जिसको मैं सीधा लिख दिया क्या, त्वरण, डायरेक्ट इसको हम लिख सकते हैं ए बराबर। तो यहाँ से यदि हम ए सी का मान निकालना है, ए सी को इधर पक्षांतर किया तो ए सी बराबर हो जाएगा बी सी बटे ए। तो ये जो ए सी का मान निकला है, इस ए सी के मान को हम क्या करते हैं, पुटअप कर देते हैं, कहाँ पर, यहाँ पर। तो हमको क्या मिल जाएगा इक्वेशन देखिए, that implies S equal to one upon two O A plus B D into A C का मान बी सी बटे ए, बी सी बटे ए, ये मान हमने भर दिया। That implies, अब यहाँ पर ये टू को और ए को मैं इधर पक्षांतर कर रहा हूँ तो हो जाएगा टू और ए इधर आके गुणा हो जाएगा ए एस बराबर, अब ये जो ओ ए का मान है यहाँ हम ग्राफ से भरते हैं, ओ ए बराबर क्या है, यू है, ये हो गया you plus B D का मान क्या है, वी, ये हो गया वी, और यहाँ पर देखिए क्या बचा है, बी सी, तो बी सी में मैं निकाल के रखा हूँ क्या, we minus you, ये हो गया v minus u, that implies two A S बराबर ये u plus we, ये v minus u, a minus b, a plus b का इंटू क्या होता है, a square minus b square, b square, तो हो जाएगा v square minus u square, that implies इधर पक्षांतर कर दीजिए तो v square equal to u square plus two A S. इस तरह से ये गति का तृतीय समीकरण ग्राफ की सहायता से प्रूफ हो जाएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ग्राफ को समझना और उसके आधार पर फिर ग्राफ से ही वो प्रूफ हो गया। तो ये है गति के समीकरण का मेथड नंबर टू, ग्राफी विधि। इसके बाद इसका जो तीसरा विधि है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और वो है समाकलन विधि, कैलकुलस की विधि। और इस क्लास के स्टैंडर्ड के हिसाब से, इलेवेंथ क्लास के स्टैंडर्ड के हिसाब से आपको समाकलन विधि को सबसे अच्छा तैयार करना है। इसके लिए आपको समाकलन आना चाहिए। तो मैं अपने कई वीडियो में इस बात की चर्चा कर चुका कि मेरे जो गणितीय अवधारणा बेसिक मैथमेटिकल टूल्स के जो पांच वीडियो हैं वहां से आप कंसल्ट करिए। और सबसे पहले आप physics पढ़ने के लिए जो जरूरी गणित है कि कहाँ से हमको physics की पढ़ाई स्टार्ट करनी चाहिए। तो physics की पढ़ाई ग्यारहवीं क्लास में एक्चुअल में मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट से स्टार्ट करनी चाहिए। उसके लिए मैंने अलग से प्लेलिस्ट में फाइव वीडियो डाला हुआ है, वो आप ज़रूर देखिए। वहाँ पर कैलकुलस पर बेस्ड मेरा मेरे ख्याल से मैथमेटिकल टूल्स का थर्ड नंबर का वीडियो होगा, थर्ड ही होगा। फर्स्ट में मैंने अलजेब्रा पढ़ाया है, सेकंड में मैंने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाया है, थर्ड नंबर में कैलकुलस पढ़ाया है, फोर्थ नंबर में मैं वेक्टर अलजेब्रा पढ़ाया हूँ और फिफ्थ नंबर में मैं आपको ज्योमेट्री पढ़ाया हूँ। वो आप ज़रूर देखिए तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। क्लियर? तो अब हम स्टार्ट करते हैं समाकलन विधि से। और एग्जाम में यदि हमको समाकलन विधि कहता है तो वहीं से बनाना पड़ेगा। और न्यूमेरिकल्स में भी सपोज हमको क्वेश्चन कैलकुलस के फॉर्म में दिया है तो फिर यह सब विधि काम नहीं आएगा, इसलिए हमको उस विधि को समझना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, वैसे भी इस क्लास के स्टैंडर्ड के हिसाब से कैलकुलस का मेथड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ग्राफ और ये तो हम नाइन्थ क्लास में भी समझ सकते हैं या समझे होंगे। मेथड नंबर थ्री, इसको हम कहेंगे समाकलन विधि, इंटीग्रेशन मेथड, इंग्लिश में बोलते हैं इंटीग्रेशन। लिख दूं इंटीग्रेशन मेथड। तो अब वन बाय वन प्रूफ करते हैं। पहला, प्रथम समीकरण, देखो वही चीज प्रूफ हो रहा है अलग अलग विधि से। प्रथम समीकरण, तो यहाँ पर सब वेरिएबल सब समीकरण नहीं लिख रहा हूँ, आपको पहले से पता है। सीधा अपन लिखेंगे चूंकि त्वरण a बराबर dv बटे dt, ये मैं आपको अपने पहले वीडियो में बता चुका हूँ कि त्वरण को हम कैलकुलस के फॉर्म में dv बटे dt लिखते हैं। That implies इसको इधर ट्रांसफर कर दूं तो dv बराबर हो जाएगा a into D T. Clear? अब हम यहाँ पर इसका क्या कर देंगे, sorry a into D T ना। अब इसका हम समाकलन करेंगे। समाकलन करने पर समाकलन करेंगे तो दोनों साइड का समाकलन क्या आएगा, integration of d v equal to integration of a into d t, d है ना ये डी टी। अब यहाँ हमको लिमिट रखना होता है, सीमा। तो लिमिट हम कैसे रखते हैं, यहाँ पर हमारे पास दो वेग है क्योंकि प्रथम समीकरण है v equal to u plus a t, और यहाँ पर दो वेग है, प्रथम वेग और अंतिम वेग। तो वेग के सापेक्ष जब समाकलन होगा तो निम्न सीमा क्या होगा, प्रारंभिक वेग, और उच्च सीमा होगा क्या, अंतिम वेग। उसी प्रकार से यहाँ पर हमको टाइम का लिमिट पुट करना पड़ेगा। तो टाइम का लोअर लिमिट जीरो, क्योंकि कोई भी पिंड शून्य समय से गति स्टार्ट करेगा, और अंतिम समय टी।
तो ये हम क्या करेंगे, यहाँ पर सीमा को लिख देंगे, लिमिट को इसका। अब हम इसका समाकलन करेंगे। That implies, आपको एक फार्मूला बता दूं, इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स, सिर्फ d x, integration of d x जो होता है वह x के बराबर होता है। ये आप उस वीडियो को देखिए, बोल रहा हूँ मैं, बहुत ज़रूरी है, और नहीं तो मैं बीच बीच में बताएं, बहुत ही ज़रूरी है, उसके बिना आपको परेशानी होगा हमेशा, इसलिए आप उसको ज़रूर देखिए, बार बार देखिए। कोई प्रॉब्लम है तो मुझे आप कमेंट्स बॉक्स में लिख के बताइए। तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स जो होता है वह x के बराबर होता है, ये सब मैंने उस वीडियो में पढ़ाया है। तो यहाँ पर इंटीग्रेशन ऑफ डी भी किसके बराबर हो जाएगा, v के बराबर हो जाएगा। तो इंटीग्रेशन का साइन हट जाएगा, v D V का इंटीग्रेशन v और lower limit u, upper limit v। उस प्रकार इधर भी तो a constant है, बाहर आएगा, उसका इंटीग्रेशन नहीं होगा। यहाँ होगा इंटीग्रेशन ऑफ डी टी, तो जैसे integration of d v v हुआ, उसी प्रकार से इंटीग्रेशन डी टी क्या होगा, टी होगा, ये टी और lower limit zero upper limit t, ऐसा उसको लिखा जाता है। That implies, अब लिमिट रखने का फार्मूला होता है upper limit minus lower limit, तो v minus you, पहले अपर को लिखते हैं फिर माइनस करके लोअर को लिखते हैं, तो v minus u that equal a into upper minus lower t minus zero, ये हो गया। That implies, अब इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो v minus u equal to ये मल्टीप्लाई होगा a into t, that implies u को उधर ट्रांसफर कर दें तो v equal to u plus a into t, ये हमारा गति का प्रथम समीकरण प्रूफ हो जाएगा। क्लियर। इस प्रकार से ये है प्रथम समीकरण गति का। क्लियर। अब हम देखते हैं द्वितीय समीकरण, यही प्रूफ कर देता हूं मैं। द्वितीय समीकरण, second law of motion. Second law of motion क्या होता है, देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर लिखेंगे, चूंकि v अपने को पता है ds बटे dt, यहाँ वेग से स्टार्ट करेंगे ds बटे dt। इसको हम थोड़ा सा एडजस्टमेंट करेंगे v equal to D S बटे dt को। देखिए अपने को मालूम है कि जो समीकरण हम प्रूफ करने वाले हैं वो क्या है, s equal to U T plus half A T square. ये आपको पता है, ये समीकरण हम प्रूफ करने वाले हैं। क्लियर। तो हमको s चाहिए, u चाहिए, यहाँ से हमको गाइडलाइन मिल जाता है। तो यहाँ पर इसको हम थोड़ा सा एडजस्टमेंट करें, इसको पहले इधर ट्रांसफर कर दें, ये तो यह हो जाएगा D S equal to V into D T, वहाँ से गाइडलाइन हमको मिल जाता है। That implies, अब इसको क्या करें, हम समाकलन कर दें, तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एस बराबर integration of v into D T, That implies, इसको हम सीमा यहाँ पर एक बार और इसको लिख दूँ, इंटीग्रेशन ऑफ डी एस और v का मान गति के प्रथम समीकरण से अपन पुटअप करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, v का value u plus a t into d t. That implies यहाँ पर इसको अलग अलग इंटीग्रेशन कर दें, integration of d s, u का अलग इसका अलग, तो हो जाएगा u d t plus integration of a into t d t. अब यहाँ पर देखिए हमको जो लिमिट पुट करना है तो यहाँ लिमिट नेसेसरी नहीं है, लेकिन हम यहाँ पुट कर देते हैं क्योंकि इसकी जो प्रारंभिक स्थिति है जीरो है, जीरो लिख दिया और अंतिम स्थिति एस। क्लियर। वैसे t के सापेक्ष तो प्रारंभिक समय शून्य, अंतिम समय t। यहाँ पर भी t के सापेक्ष तो जीरो और t। तो जब सबका लोअर लिमिट जीरो हो तो लिखना जरूरी नहीं होता, लेकिन यहाँ लिख देते हैं, नहीं भी लिखेंगे तो भी काम चलेगा। अब हम इसका समाकलन करें तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एस क्या होगा, एस होगा, ये हो गया। क्लियर। और लिमिट यदि आप लिखना चाहें तो लिमिट को भी लिख दीजिए, zero to s that equal u constant है बाहर आ जाएगा, integration of d t t होगा जीरो टू टी प्लस यहाँ पर ए कांस्टेंट है बाहर आ गया, टी का घात एक है तो इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा t square upon two zero to t, ये हो गया। That implies अब यहाँ पर हम upper limit minus lower limit लिखें तो s minus zero equal to यहाँ पर भी यू टी माइनस, इसलिए मैं बोला था कि लोअर लिमिट की जरूरत नहीं क्योंकि सब जीरो जीरो हो जाएगा, और प्लस ये एक बटे दो को बाहर कर दूं तो one upon t t square minus zero. अब इसको हम डिटेल में लिख दें तो s equal ये हो गया यू टी प्लस यहाँ हो जाएगा one upon two a t square. ये है s equal to u t plus half a t square, ये द्वितीय समीकरण। थोड़ा कैलकुलस मेथड में आपको स्पेशल केयर करना पड़ेगा, खासकर मैं जहाँ पर समाकलन कर रहा हूँ उसके लिए आपको मेरा कैलकुलस का वीडियो कंसल्ट करना ही होगा, तभी पॉसिबल होगा। ठीक है, अब हम इसका लिखते हैं थर्ड इक्वेशन, तृतीय समीकरण। थर्ड इक्वेशन जो कि इन दोनों का कंबाइंड फॉर्म है, आपको पता है पहले से बार बार हम कंबाइंड फॉर्म में ही इसको लिख रहे हैं। ये भी मिटा दिया मैं, चलो ठीक है तो हो ही गया।
थर्ड तृतीय विधि, सॉरी तृतीय समीकरण ना, विधि भी तृतीय ही है, मेथड भी थर्ड ही है, तृतीय समीकरण। तीसरा समीकरण क्या होता है हम सबको अब याद हो गया है, v square equal to u square plus two a. चलो इसको प्रूफ कर लेते हैं अब कैलकुलस मेथड से, है ना। तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं त्वरण के फार्मूला से, a equal to d v बटे डी टी। ये हमको गाइडलाइन मिलता है यहाँ से कि इसमें आया क्या क्या है, तो त्वरण वेग आया है, त्वरण आया है, तो ये अब इसमें हमको थोड़ा सा एक एडजस्टमेंट करना पड़ता है। इस एडजस्टमेंट को आप ध्यान देंगे कि यहाँ पर हमको उत्पन्न करना है विस्थापन, तो यहाँ पर हम एक मल्टीप्लाई कर देते हैं ds और ds divide भी कर देते हैं, ऐसा ऐसा कर सकते हैं, उसी चीज़ का गुणा उसी चीज़ का भाग हम कर सकते हैं। अब यहाँ पर इन दोनों का मैं एक पेयर बना लेता हूँ, किसका, ds और dt का, और इन दोनों का एक पेयर बना लेता हूँ इसका। तो मेरा नया पेयर कैस, कैसा बन जाएगा, वो बन जाएगा that implies a equal, इसको मैं पहले लिख लिया ds बटे dt और इनको वैसे लिख लिया dv बटे ds। अब आपको पता है ds बटे dt क्या होता है, वेग होता है, तो वेग होता है तो ये हो जाएगा that implies a equal to v into d v by d s। अब ds को इधर ट्रांसफर कर दें अपन तो क्या मिल जाएगा, तो हमको मिल जाएगा a into d s equal to v into d v। अब हम इसका कर देते हैं समाकलन, समाकलन करने पर तो क्या हो जाएगा, integration of a d s equal to integration of d v d v। अब यहाँ पर हम लिमिट पुट करेंगे तो विस्थापन, प्रारंभिक विस्थापन शून्य, अंतिम विस्थापन s, यहाँ वेग के सापेक्ष तो प्रारंभिक वेग u, अंतिम वेग v। ये लिमिट को आप ध्यान रखना, हम लिमिट जिसके सापेक्ष समाकलन होते रहता है उसी के अकॉर्डिंग, यहाँ पर विस्थापन के समा सापेक्ष समाकलन तो विस्थापन के सापेक्ष लिमिट रखे हैं, यहाँ वेग के सापेक्ष समाकलन हो रहा है तो वेग के सापेक्ष हम क्या रखे हैं, लिमिट रखे हैं। अब समाकलन करेंगे तो ए कांस्टेंट है बाहर आ गया और इंटीग्रेशन ऑफ ds क्या होगा, s, zero और s, that equal यहाँ पर v का घात एक है, इसका समाकलन we square upon two होगा और लिमिट होगा u से v, that implies a upper limit minus lower limit, तो s minus zero equal one upon two को मैं बाहर कर दिया तो अपर लिमिट क्या हो जाएगा we square, lower limit हो जाएगा ये you square. That implies अंदर मल्टीप्लाई कर दें ए एस और दो को इधर ट्रांसफर भी कर दें तो two a s equal to हो गया v square minus u square. आप प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत आसान है, U square plus two A S, ये तृतीय समीकरण है। तो आज हमने आज के इस वीडियो में जो पढ़ा, गति का तीनों समीकरण पढ़ा और तीन अलग अलग विधि से पढ़ा। तो मेरा आपको सजेशन है कि आप तीनों विधि को बहुत अच्छे से तैयार कीजिए और ये सबसे इम्पॉर्टेंट है, इस पर न्यूमेरिकल्स बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। एक और इम्पॉर्टेंट बात आपको जाते जाते बता दूं कि हम जब टेंथ क्लास से इलेवेंथ क्लास में आते हैं तो हमको physics थोड़ा सा बर्डन जैसा लगता है, थोड़ा डर लगता है, लेकिन स्टार्टिंग में बहुत रिलैक्स, बहुत आराम से, और मैं इलेवेंथ क्लास के स्टैंडर्ड के हिसाब से आपको बहुत आराम से प्रोवाइड करा रहा हूँ, बिना किसी टेंशन के बहुत आराम से इसको पढ़िए। और इलेवेंथ क्लास में आप physics स्ट्रांग करेंगे तभी ट्वेल्थ में आप अच्छा कर पाएंगे और तभी आप कॉम्पिटिटिव निकाल पाएंगे। यदि आप बिगिनिंग से ही बेस पुअर कर लिए तो आप बाद में रिकवर नहीं कर पाएंगे। तो आप बहुत अच्छे से इसको तैयार कीजिए और इसके नेक्स्ट टॉपिक को लेकर हम नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं। Okay, thank you.